ये cinema hall वाले, ये multiplex वाले आखिर ये पैसे कमाते कैसे हैं? सोर्स नंबर 1, टिकट की सेल। तो टिकट की सेल में आपको लगता है कि टिकट का जितना पैसा है तो cinema hall वाले का होता होगा। नहीं जनाब, उनका पैसा नहीं होता है। डिस्ट्रीब्यूटर जो है, जो प्रोड्यूसर से मूवी खरीदता है और cinema hall वालों को देता है, उसका इसमें बाकायदा शेयर होता है। सेकंड सोर्स ऑफ रेवेन्यू जो है multiplex का, वो आता है भैया आपकी प्यारी कैंटीन से। जो छोटे cinema hall होते हैं वो क्या करते हैं, इनको आउटसोर्स कर देते हैं। किसी कैंटीन वाले को बोला भैया तेरे से इतने रुपए का ठेका है, कॉन्ट्रैक्ट है, 5 लाख रुपए महीने तू हमें दे और यहाँ पे स्टॉल लगा, जो माल बिके सब तेरा, हमको प्रॉफिट से मतलब नहीं है। और जो बड़े cinema hall है वो कहते हैं नहीं भैया हम खुद का शेफ रखेंगे, खुद के वेटर रखेंगे, क्योंकि इसमें कमाई बहुत ज्यादा है। तीसरा सोर्स ऑफ रेवेन्यू है जो पहले नहीं था, अब बहुत बड़ा हो चुका है, वो है एडवर्टाइजमेंट। अगर आप नोटिस करेंगे भाई 3 बजे की मूवी है, आप अगर 3:10 पे भी पहुंचेंगे आपकी मूवी निकलती नहीं है। क्यों? 15 मिनट तो ऐड ही आ रहे होते हैं। इन सभी ऐड का भैया जो पैसा है वो cinema hall की जेब में जाता है। कंक्लूजन अगर मैं आपको बताऊं, कोई भी एक cinema hall अपने 100 रुपए अगर कमाता है, ऑन एन एवरेज 50 रुपए टिकट से कमाता है, 25 से 30 रुपए वो अपने खाने से कमाता है और 15 से 20 रुपए के लगभग का जो एवरेज है उसका वो एडवर्टाइजिंग से आता है।